नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों H S S C C E T भर्ती से संबंधित दो तीन बड़ी बड़ी अपडेट आई है। तीन साल में सिर्फ एक सी ई टी, नए सी ई टी की तिथि का आचार संहिता व चुनाव पहले होंगे या समय पे होंगे। हरियाणा पुलिस भर्ती से संबंधित भी एक ज़बरदस्त धमाकेदार खबर है। तो यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से ज़रूर देखें। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। तो देख लेते हैं क्या नई अपडेट है, एक एक करके सारी अपडेट दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले बात करते हैं सीईटी की। तो बताया गया कि हर साल होनी थी परीक्षा, लेकिन अब तक नहीं हुई। ये सारी चीज़ें डिटेल से आप पढ़ सकते हैं, लगभग सभी को पता ही है। पूरा बताया गया है कि कब क्या हुआ था, लेकिन हमारे काम की चीज़ क्या है ये देख लीजिए। यहाँ पे चेयरमैन साहब है Himmat Singh ji, HSC chairman साहब, उनका एक बयान लिखा हुआ है। क्या है, अक्टूबर से दिसंबर 2024 के बीच में सीईटी करवाने की तैयारी है, इसके लिए तैयारियाँ शुरू कर दी गई है। साथ ही सरकार के अलावा हाईकोर्ट में यह जानकारी भी दी है कि आगामी दिनों में परीक्षा की तिथियाँ, तिथियों का भी ऐलान किया जाएगा। तो आपको पता है कोर्ट में भी केस हो चुका था, वहाँ से शायद छप्पन या अठावन दिन का टाइम दिया गया था। तो फाइनली जो HSSC ने तैयारियां शुरू कर दी है और बहुत जल्दी आपको नए सीटी की जो है डेट का नोटिस भी देखने को मिलेगा कि किस दिन आपका सीटी होने वाला है। बाकी आपको ये चीज़ें पता ही है कि ग्रुप सी का सीटी, डी का सीटी जो है किस हिसाब से होता है, मेंस होता है, ये सारी चीज़ें डिटेल से दे रखी है, आप पढ़ सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब बात कर लेते हैं चुनाव के बारे में। तो यहाँ पे बताया गया है कि कुछ अखबारों में, दैनिक सवेरा के अलावा कुछ अखबारों में ये प्रकाशित किया गया था कि आपके इलेक्शन है वो टाइम से पहले होंगे। तो यहाँ पे बताया गया है कि भारत निर्वाचन आयोग है, उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस से तो कुछ क्लियर नहीं हुआ है, लेकिन मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने जरूर समय से पहले चुनाव कराने जाने की खबरों का खंडन करते हुए कहा है कि चुनाव समय पर ही होंगे। गौरतलब है कि हरियाणा में 15 सितंबर 2024 के आसपास चुनाव की घोषणा हो सकती है। तो फाइनली इन्होंने बता दिया कि आपके जो इलेक्शन है वो टाइम पे ही होने की संभावना है और आचार संहिता यानी कि चुनाव की घोषणा के दिन आचार संहिता लग जाती है, तो वो लगभग 15 सितंबर के आसपास लगने की संभावना है। एक बात बता देता हूँ और, ग्रुप डी के 2600 पद भरे जाएंगे, उम्मीदवार 16 अगस्त 2024 तक अपनी कैटेगरी अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये बताया गया है कि जो अपना पहले जो ग्रुप डी का सी टी ओ है उसी के आधार पर 2600 पोस्टों पे और जो है वैकेंसी निकल गई है और उनको पदों को भरने के लिए आयोग ने एक अपॉर्चुनिटी दी है कि जो नए कानून, जो नया रूल है B C A B C का बी का, तो अगर कोई कैंडिडेट जनरल कैटेगरी में है और वो नए रूल के अनुसार बी सी ए या बी सी बी में चला गया है तो वो अपना इस पोर्टल पे जाकर 12 तारीख से 16 अगस्त तक, 12 अगस्त से 16 अगस्त के बीच में अपडेट कर सकता है। तो इसके अलावा देख लेते हैं बीजीटी पदों के लिए स्किल टेस्ट इसी महीने होगा। और एक चीज़ और बता देता हूँ, जो हरियाणा पुलिस की भर्ती है उससे संबंधित एक और अपडेट आई है। जो भी कैंडिडेट एबसेंट रह गए थे तो उनको एक मौका और दे दिया गया है। जो पीएमटी के अंदर एबसेंट थे उनको एक मौका और दे दिया गया है। इसका नोटिस भी HSSC की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। तो ये कुछ मेन मेन अपडेट थी। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपने वीडियो यहाँ तक देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।